देखिए, आज मैंने मार्केट से लाल मिर्च लाया था। बहुत ही फ्रेश फ्रेश लाल मिर्च मिल रही थी मार्केट में। तो इस टाइम तो मार्केट में लाल मिर्च की बहार है, क्योंकि इस टाइम में भरवा अचार बनाया जाता है। तो मैंने लाया था भरवा अचार बनाने के लिए लाल मिर्च। तो मैं थोड़े से लाल मिर्च रख ली थी, क्योंकि मैं उसका बनाऊँगी सेजवान सॉस। और ये देखिए, मैंने मिर्च को अच्छे तरीके से धुल के कपड़े से पोंछ लिया था। अब इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसका जो पीछे का डंठल रहता है उसको हम निकाल देंगे। और ऐसे हम चाकू की मदद से छोटे छोटे टुकड़े कट कर लेंगे। इसका बीज आप थोड़ा बहुत अगर निकाल सके तो निकाल लीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं, आप बीज भी के साथ भी आप सेजवान सॉस बना सकती हैं। और ये देखिए हमारा पूरा लाल मिर्च कट चुका है। अब इसको हम ग्राइंड करेंगे मिक्सी के जार में और दरदरा सा ग्राइंड करना है इसको। आप ग्राइंड करते टाइम अगर आपको को, कोई भी प्रॉब्लम होती है, जैसे ग्राइंड नहीं हो रहा है तो आप हाफ़ टेबल स्पून इसमें पानी यूज कर सकती हैं, लेकिन मेरा मिर्च अच्छे तरीके से ग्राइंड हो चुका था। और इधर मैंने लिया है लहसुन और थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ अदरक लिया है। लहसुन को हमने बारीक कट कर लिया था और इधर हमारा मिर्च भी दरदरा सा ग्राइंड हो चुका है। और मैंने पैन में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाला है हाफ कटोरी, और उसको अच्छे तरीके से गर्म हो जाने देंगे तेल को। तो ये देखिए हमारा तेल करीब करीब गर्म हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन और इसको अच्छी तरीके से हम डाल के चलाएंगे जिससे इसका कच्चापन चला जाए। और जैसे ही थोड़ा सा हमारा लहसुन और अदरक फ्राई हो जाएगा और उसके बाद हम तुरंत ऐड कर देंगे अपना पिसा हुआ जो हमारा ग्राइंड किया हुआ है मिर्च, उसको ऐड कर देंगे। तो हमारा लहसुन और अदरक हो चुका है। अब इसमें हम ग्राइंड किया हुआ डाल देते हैं लाल मिर्च और इसको अच्छी तरीके से हम चलाते जाएंगे और मीडियम फ्लेम पर इसको हम थोड़ी देर पाँच मिनट तक भूनेंगे। और जब हमारा अच्छी तरीके से भूनकर तेल छोड़ने लगेगा पैन से, तब इसमें हम ऐड करेंगे टू टेबल स्पून हम डालेंगे इसमें सोया सॉस। आपका ये शेजवान सॉस एकदम मार्केट जैसा मिलेगा। मार्केट में तो आ, उसमें अजीनोमोटो यूज करते हैं, लेकिन बिना अजीनोमोटो के भी आप मार्केट जैसा सेजवान सॉस बना सकते हैं। अब मैंने इसमें डाला है वन टेबल स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे इसमें कलर अच्छा आए। और फिर टेस्ट के अनुसार इसमें हम नमक ऐड कर देंगे।
और फिर हम बड़े चम्मच से दो चम्मच डालेंगे इसमें विनेगर और इसको अच्छी तरीके से मिलाएँगे और दो तीन सेकंड तक चलाते जाएँगे लो फ्लेम पे ही। उसके बाद इसमें हाफ़ टेबल स्पून हम डालेंगे चीनी और दो चम्मच हम डालेंगे टोमेटो केचप। तो ये देखिए इसको हम टोमेटो केचप मैंने डाल दिया है और इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। अब देखिए धीरे धीरे हमारा मार्केट जैसा सेजवान सॉस का कलर आ रहा है। आप जब थोड़ी देर इसको भूनेंगी लो फ्लेम पे तो उसके बाद थोड़ी देर बाद ही आपका एकदम मार्केट जैसा आ, कलर भी आ जाएगा और भूनते भूनते इसका टेस्ट भी आ जाएगा, तेल भी छोड़ने लगेगा। अब इसको लास्ट में हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा chilli flakes half table spoon. आपको जैसा तीखा पसंद हो आप उस हिसाब से इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स बढ़ा भी सकते हैं। तो ये देखिए हमारा मार्केट जैसा सेजवान सॉस रेडी हो चुका है। तो आज ही आप सेजवान सॉस बनाकर और स्टोर करके अपने फ्रिज में सालों साल के लिए रख सकती हैं और अपने बच्चों, अपने फैमिली को खिला सकती हैं। मार्केट से लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए घर पर कितने परफेक्ट तरीके से मार्केट जैसा सेजवान सॉस रेडी हो गया है। तो आपको अगर हमारी सेजवान सॉस की ये रेसिपी की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट करना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे मैं आपको और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके साथ शेयर कर सकूँ। तो मिलते हैं Divy kitchen की नई वीडियो और नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।